गर्मियों में लोकी का जूस पीने के अद्बुत फायदे नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इस वीडियो में एक बहुत महत्पुर जानकारी के साथ दोस्तों लोकी को सेहत के लिए बहुती फायदमंद माना जाता है गर्मियों के मौसम में लोखी के सेवन से कई स्वास्त समस्याओं से बचा जा सकता है लोखी में लगबग 12 पतसर तक पानी होता है और बाकी फाइबर होता है लोखी को घीया के नाम से भी जाना जाता है भारती बेंजनों में लोखी का खोब इस्तमाल किया जाता है लोकी की सबसे अच्छी बात है कि ये बेहत आसानी से मिल जाती है बहुत से लोग को लोकी खाना पसंद नहीं होता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि लोकी सहत के लिए बहुत ही गुड़कारी मानी जाती है लोकी का पौदा एक लता होती है जिस पर लोकीयां उगती है लोकी में कई गुड होते हैं जो सरी के कई रोगों को दूर रखें मदद करते हैं आपको बता दें कि लोकी आपके सरी में बिटामिन B, बिटामिन C, आयरन और स्रोडियम की कमी को पूरा करने मदद करती है आम तोर पर लोकी दो प्रकार की होती है गोलाकार और बिलनाकार लोकी में आयम की मात्रा भी भरपूर मात्रा में पाये जाती है जिन लोगों में हमोगलबिन की कमी है उन्हें अपनी डायट में लोकी को सामिल करना चाहिए दोस्तो आज हम आपको लोकी नहीं बलकि लोकी के जूस के फायदों के बारे में बताने वाले हैं अगर आप लोकी का सेवन नहीं करते हैं तो आप लोकी के जूस का सेवन जरूर करें रोजाना सुबह खाली पेट एक गिलास लोखी का जूस पीने से सरीर को कई लाब मिलते हैं तो आए जानते हैं इन अद्भुत लाबों के बारे में पहला फाइदा वेट लास करने में कैसे मदद करता है लोखी का जूस इसके पोसकता तो इसे मदमे रोगियों और वजन को कम करने वालों के लिए उप्युक्त बनाते हैं इस जूस में उच मात्रा में फाइवर होता है जो भूक को कम करता है और गुलकोजासोसल में भी देरी करता है और इसमें गलासेमिक इंडेक्स कम होता है संत्रित, वसा और कुलेटाल भी कम करता है ये विटामिन C, राइवफलोवीन जैसे सुस में पोस्त प्रत्यों से भरपूर होता है इसके अलावा इसमें थायमीन, आयरन, मैगनेजियम और मैगनेज भी होता है जो सरीर के लिए फायदबंद होता है दूसरा फायदा, ये सरीर को ठंडा करने में करता है मदद लोकी के रस का सरीर पर ठंडा पर भावा पड़ता है और ये सरीर को अच्छी तरह से हाइडरेट रखता है खासकर गर्मियों के उदारान यह सरीर की गर्मी को कम करने और पेट को ठंडा रखने में मदद करेगा गर्मी के दिनों में आपको बहुत पसीना आता होगा लोखी का जूस पीकर आप पानी की कमी को पूरा कर सकते हैं लोखी का जूस ने किवल सरीर को ठंडा रखता है बलकि यह गर्मी से सम्मंदित विबिन इस्तितियों जैसे की अलसर, फुन्सियों और नाक से खून बहने का भी इलाज करता है जब आपकी सरी की गर्मी बढ़ जाती है तो यह चीजे बहुत ही आम होती है तीसरा फायदा, दिल को हेल्दी रखने में करता है मदद जैसा की हमने बताया की लोकी में सचिरेटेड फैट और कुलिस्ट्राल की मातरा काफी कम होती है जो आपके ब्लट पैसर को कंट्रोल करके दिल को स्वस्त रखने में मदद करता है लोकी का जूस रोजाना पेने से आपके नसों में कुलिस्ट्राल जमा नहीं होगा और आपके दिल समंधित लोगों के जोकिन को भी कम करेगा चौथा फायदा, पाने की कमी दूर करने में करता है मदद अगर आपको गर्मियों में बहुत ज़्यादा पसीना आता है ठकान रहती है या दस्त लग जाते हैं तो आप रोजाना एक गिलास सुबै लोकी का जूस पीकर इन सभी समस्याओं से राहत पा सकते हैं लोकी के जूस में प्राकेटिक एंजाइम होते हैं जो सरी में पाने की कमी को पूरा कर देते हैं और ज्यादा प्यास लगने की भावनों को भी कंट्रोल में रखते हैं लोकी का जूस सरी में पाने की कमी को पूरा करते हैं हेल्थ से जुड़े और वीडियो को देखने के लिए हेल्थ आप को सस्क्राइब करें और वेल आइकन को दबाने के साथ ही आल नोटिफिकेशन को वान कर लें ताकि जब भी मैं नए वीडियो अप्लोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके इसके लिए आल नोटिफिकेशन को जरूर सेलेक्ट करें पांचाव फायदा जब आप लोकी का जूस पीना सुरू करेंगे तो आपको कलोश्राल के अस्तर में कमी देखने को मिलेगी इस जूस को पीने से ने सिर्फ कलोश्राल कम होगा बलकी लिपिड प्रोटीन और वसा भी कम होगा आप निमीत रुप से सुबह का नास्ता करते समय लोकी का जूस पी सकते हैं इसके अलावा लोकी की रस्में फाइटो केमिकल्स इस्पैनिस भी होते हैं जो रख में पाए जाने वाले सभी हानिकारा फैटी एसिट को हटाने के लिए सरीर में लिपोप्रोटीन गदविद्यों को बढ़ा सकते हैं और सरीर में कलोश्राल के अस्तर को गिराते हैं चाथा फाइदा पेट की बिमारी को करता है दूर बार के खानपान के कारड लोगों में पेट की आम समस्या है ऐसे में लोकी का जूस कारगर रहेगा ये कब्जी के समस्या से राहाद देता है साथ ये डायरिये जैसी बिमारी से भी छटकारा देता है इसके जूस में अधिक मातर में पानी और फाइबर के कारण सरीर के पाचंतनत को भी मजबूती मिलती है जिससे पाचंतनत अच्छा बना रहता है साथमा फायदा सरीर को डेटाक्स करने में करता है मदद सुबह की सुरुवात लोखी का जूस से करने से सरीर को उड़जा मिलती है और सरीर हल्दी बना रहता है इस जूस में पानी और एंटी अक्सिडंट होते हैं जो सरीर को हनिकारक बिसातक पतारतों को बाहर निकालने मदद करते हैं और सरीर को स्वस्त बनाय रखते हैं आठवा फायदा लीवर में करता है मदद लीवर हमारे सरीर का सबसे महतरपूर अंग होता है ज़्यादा तला भुना या अनहेंदी खाना खाने से लीवर में सूजन आदिकी समस्या हो जाती है लेकिन आपको बता दें कि लोकी के जुज का सेवन करने से लीवर को स्वस्थ रखा जा सकता है मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में ऐसे कि सिवर अच्छे जनकारी के साथ तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें धन्यवाद